नमस्ते मित्रों, जय श्री राम, जय आर्यवर्त। दोस्तों, एक समस्या जो कि आजकल बच्चों को, युवाओं को, बड़े बुजुर्गों सभी को घेरती जा रही है, वो है कि याददाश्त का कमज़ोर होना। देखिए, ईश्वर ने हमारे शरीर में ही हमें वो सारी चीज़ें दी हैं कि हम बिना औषधि के ही हर चीज़ को ठीक कर सकते हैं। बिना औषधि के ही हम खाली अपने भोजन में परिवर्तन कर लें तो हम बड़े से बड़े रोगों को दूर कर सकते हैं। एक छोटा उदाहरण देता हूँ। हमारे शहर में एक व्यक्ति है जिसको कैंसर है। वो कहीं कोई डॉक्टर के पास नहीं गया, कहीं कुछ नहीं। वो क्या कर रहा है, अपने प्लाट में जैविक खेती कर रहा है। उसके पास थोड़ी ज़मीन है, वहाँ पर जैविक खेती कर रहा है और वही भोजन वो लेता है, आज तक जिंदा है। और निश्चित रूप से यदि डॉक्टर के पास जाता, चीरा फाड़ी करवाता तो मरता, लेकिन वो आज तक जिंदा है सिर्फ किस लिए कि वो शुद्ध भोजन लेना शुरू कर दिया। तो हम ये तो मैंने एक छोटा सा उदाहरण दिया, काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिससे कि हम यदि बदलाव करें तो बहुत कुछ हम जीवन में बदल सकते हैं। बात ये बात याददाश्त की। देखिए, याददाश्त के लिए आप जो है सबसे पहले क्या करें, तामसिक चीज़ों को छोड़ दें, तेज़ मिर्च मसाले छोड़ दें और हस्तमैथुन आदि की समस्या उसको दूर करें। सपन दोष आदि है तो आप उसको दूर करें, उस चीज़ से दूर हो जाएगा आपका। आपको क्या करना है, आपको करना है गायत्री मंत्र। दोस्तों, यदि आप नियमित रूप से रोज़ लगातार एक घंटा गायत्री मंत्र कर लेते हैं, काफ़ी भाई कहेंगे हमारे पास तो समय ही नहीं है जी, पंद्रह मिनट कर लें, दस मिनट कर लें, ठीक है भाई कर लो, कोई दिक्कत नहीं, अच्छी चीज़ है, जितनी देर करोगे सही अभ्यास डल जाएगा। लेकिन आप जो कुछ कर रहे हैं, आप भागा दौड़ी कर रहे हैं, अपने बीवी बच्चों के लिए कर रहे हैं, अपने माता पिता के लिए कर रहे हैं, अपने लिए कुछ भी कर रहे हैं, आपका शरीर स्वस्थ होगा, आपका दिमाग मजबूत होगा, तभी तो आप उसको कर पाएंगे। मान लीजिए आपका शरीर ही, आप समय नहीं निकाल पा रहे अपने लिए, आपका शरीर बेकार होता जा रहा है, ख़त्म होता जा रहा है, एक दिन आप बिस्तर पर पड़ जाएंगे, फिर आपके पास में पूरे पूरे दिन का समय होगा, आप कुछ नहीं कर पाएंगे उस समय। तो इसलिए अपने लिए कुछ समय निकालिए, व्यायाम आदि कीजिए। आपको रोज़ गायत्री मंत्र का जो है ध्यान करना है, शांति से कमर गर्दन सीधी करके बैठ जाना है और फिर आंख बंद कर कर पहले आपको प्राणायाम करने हैं। प्राणायाम में क्या है कि मैंने वैदिक लिस्ट बनाई हुई है वैदिक प्राणायाम के नाम से, कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा उनको मैं प्राणायाम को, उनको देखना। तो वो प्राणायाम करने के बाद में आपका मन शांत हो जाएगा। आपको चार से पाँच प्राणायाम कर लेना और जो बाह्य प्राणायाम है वो तो उसको चार से पाँच कर लेना। उसके बाद में आपका मन शांतित होकर वहीं पर ही आप गायत्री मंत्र शुरू कर देना। और गायत्री मंत्र की संख्या कैसे याद रखी जाती है वो मैं आपको बताता हूँ, ताकि संख्या का हमें ध्यान रखना चाहिए। देखिए, ये दो है ना मेरी उंगली, तो यहाँ पर जो मैंने एक यहाँ पर लगाया और एक यहाँ पर लगा लिया। अब मैंने क्या है यहाँ पर लगा लिया। अब मैंने क्या है बारह बार गायत्री मंत्र करना, ठीक है। आंख बंद है मेरी, पहले यहाँ पे ओम भूर्भुवः स्वः मैंने यहाँ पर गायत्री मंत्र एक पूरा किया, फिर यहाँ पे दूसरा आया, फिर तीसरा, इसी प्रकार बारह आया। यहाँ पर मेरा अभी इधर एक ही है, ठीक है। फिर मैं इसको अभी एक पूरा जो स्टेप पूरा हुआ तो यहाँ पर मैंने दूसरे पर लिया, फिर बारह बार किया, ठीक है। फिर मैं तीसरे पर लिया, फिर मैंने ऐसे ऐसा करके पूरा बारह बार किया। ऐसे यहाँ तक आपको लेकर जाना, लगभग आपको ये लगा लीजिए आराम आराम से करना, तो आप देखेंगे आपको चालीस से पैंतालीस मिनट लगे यहाँ तक पूरा होने में आपको गायत्री मंत्र की। और फिर आप जो है ना, आपको एक जो अंदरूनी एक देखना आप करके आपको एक अंदर ना काफ़ी शांति मिलेगी। और जब आप प्राणायाम कर लेंगे उससे पहले तो आपका ध्यान लगेगा। जैसे ही आपका विचार आए तुरंत, इसमें क्या करना पड़ता है कि हम ध्यान वगैरह लगाते हैं, तो जैसे ही विचार आता है विचार को तुरंत हटा दें, जिस चीज़ पर हम पर जो क्रिया कर रहे हैं उस पर लग जाएं दोबारा से, पूरा ध्यान वहीं पर ही होना चाहिए। और भाव ईश्वर का होना चाहिए हमारे हृदय में, क्योंकि लक्ष्य क्या है, ईश्वर प्राप्ति। भाव हमारे हृदय में ईश्वर का होना चाहिए। और फिर आप देखेंगे गायत्री मंत्र करने से आपके शरीर का पूरा सिस्टम ही चेंज होता जा रहा है, आपका दिमाग बहुत तेज़ होता जा रहा है, बहुत ही ज़्यादा तेज़ होएगा। और यदि आप तीन से चार महीने इसको लगातार करके देखना, आपका दिमाग तेज़ हो जाएगा, आप भूलना बंद कर देंगे और सब कुछ ही आपको काफ़ी जल्दी याद होगा। पढ़ने वाले बच्चे हैं तो आप काफ़ी अच्छे नंबरों से पास होना शुरू हो जाएंगे। कोई मजाक या काल्पनिक बात नहीं है, हकीकत है। और मैं एक वीडियो और कमेंट बॉक्स में पिन करूँगा जिसमें कि स्वामी विवेकानंद परिवार जनक जी <clears throat> काफ़ी अच्छे सन्यासी हैं, तो वो उन्होंने मतलब गायत्री मंत्र को सिखाया है कैसे करना है, तो उनकी वीडियो देखना आप, पूरे अच्छे से समझाया है। तो एक सन्यासी से, एक योगी से अच्छा और कौन समझा सकता है। तो मेरी नज़र में काफ़ी अच्छी जानकारी आपको उस वीडियो से मिल जाएगी, तो वहाँ पर उसको देखना और फिर उसी उसी तरीके से गायत्री मंत्र का ध्यान शुरू करना। और पहले प्राणायाम जरूर करना, उसके बाद में गायत्री मंत्र शुरू करना, क्योंकि उससे क्या हमारा शोधन हो जाता है, ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ जाती है शरीर में, नाड़ियों का शोधन हो जाता है और मन हमारा शांत हो जाता है, काफ़ी अच्छा हमारा ध्यान लगता है। तो उम्मीद है दोस्तों कि आपको पता चला होगा। और बादाम आदि आप खाना चाहे खा सकते हैं, शुद्ध सात्विक भोजन ले सकते हैं। और यदि आप इस तरीके से प्राणायाम और गायत्री मंत्र आदि करेंगे तो आपकी निश्चित रूप से जो है स्वप्न दोष आदि की भी समस्या दूर हो जाएगी, क्योंकि आपका दिमाग मजबूत बनेगा भाई इससे, ठीक है ना। तो ठीक है, आप सभी को नमस्ते, जय श्री राम। फिर मिलता है किसी नई वीडियो के साथ में।